हेलो गाइस, आप कैसे हैं? खोज चैनल में आपका स्वागत है। खोज चैनल को सब्सक्राइब करें एवं खोज चैनल के सारे वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। दोस्तों, आज खोज चैनल कौवा के विषय में सात रोचक भरी जानकारी देगा, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अच्छी जानकारी है। तो दोस्तों, चलते हैं जानकारी की तरफ। दोस्तों, कौवा की विशेषता क्या है? कौवा बहुत ही बुद्धिमान तथा चतुर पक्षी होता है। इसकी दो आंखें, दो पंजे तथा एक नुकीली चोंच होती है। इसके अलावा कौवे के दो पंख होते हैं जो उड़ने में इसकी मदद करते हैं। दूसरा, कौवे की उम्र कितनी होती है? दोस्तों, कौवे की अधिकतम उम्र 15 से 20 साल तक होती है। तीसरा प्रश्न, कौवे का भोजन क्या होता है? दोस्तों, कौवा मरे हुए जानवर का मांस खाता है। यह एक तरह से सफाई का भी काम करता है। दुबले, बीमार, जख्मी छोटे जानवर, चूहे, पक्षी के बच्चे, कई तरह के कीड़े मकोड़े, दूसरे पक्षी के अंडे आदि का शिकार भी करता है। चौथा प्रश्न, कौवा रहता कहाँ है? कौवा का निवास स्थान पेड़ होता है। पांचवा प्रश्न, कौवा कितना स्मार्ट होता है? दोस्तों, कौवा जानवरों के साम्राज्य में सबसे चतुर प्राणी है। दोस्तों, छठा प्रश्न, कौवा एक आंख से क्यों देखता है? तो दोस्तों, इसके बारे में बहुत ही रोचक और पौराणिक कथा के अनुसार तुलसीदास जी ने इस कथा का जिक्र विस्तार से किया है। कहा जाता है कि एक बार इंद्रदेव के पुत्र जयंत ने भगवान श्री राम की परीक्षा लेने की सोची। दरअसल वे भगवान श्री राम की बल पराक्रम के बारे में जानना चाहते थे और इसी उदंडता के कारण उन्होंने एक बार कौवे का रूप धारण कर लिया और माता सीता के पास पहुंच गए और माता के पैरों को अपने चोंच से घायल कर दिया। वहां से भाग गए। जब भगवान श्री राम ने माता के घायल पैर को देखा तो उन्हें काफी क्रोध आया।
और उस कौवा के बारे में जानते ही उन्होंने अपने कोदंड नाम के धनुष पर सरकंडे को चढ़ाकर उस कौवे पर निशाना लगाने की तैयारी शुरू कर दी, जिसे देख कौवे रूपी जयंत की डर से हालत खराब हो गई और वो भागकर ब्रह्मलोक और शिवलोक भी गए। फिर वो अपने पिता इंद्रदेव के पास गए तो इंद्रदेव ने उनसे कहा कि उस बाण से तुम्हारी रक्षा सिर्फ स्वयं भगवान श्री राम ही कर सकते हैं। इसके बाद वो भागते हुए भागते भागते भगवान श्री राम के चरणों में आकर के गिर गए और अपने किए की माफी मांगने लगे। तब भगवान श्री राम ने कहा कि वो इस बाण को वापस नहीं ले सकते हैं, लेकिन उससे कम आघात पहुंचा सकते हैं। ऐसे में श्री राम ने उस बाण से कौवे के एक आंख फोड़ दी। उसी दिन से कौवे को एक आंख वाला माना जाने लगा। दोस्तों, सातवां प्रश्न, कौवा क्या संकेत देता है? तो दोस्तों, अगर सूर्योदय के समय पर घर के सामने कौवा आकर बोले तो यह अच्छा शकुन माना जाता है। शकुन शास्त्र के अनुसार यह मान, प्रतिष्ठा और धन लाभ देने का संकेत देता है। अगर कोई कौवा अपनी चोंच से भूमि खोदता हुआ दिखाई दे तो माना जाता है कि जल्द ही खूब सारा धन प्राप्त होगा। कौवा की आवाज अगर पीछे से आती है तो यह भी एक शुभ संकेत ही माना जाता है। तो दोस्तों, यह है कौवा के विषय में सात रोचक और आश्चर्यचकित जानकारी। जानकारी यदि पसंद आई हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब एवं लाइक अवश्य करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।